तो दोस्तों YouTube का जो स्टोरी ऐड करने का ऑप्शन है वो कैसे मिलेगा, दोस्तों यहाँ पर आपको क्लियर जानकारी नहीं पता है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर अपनी हर कोई वीडियो चलाने के लिए जल्दी जल्दी कुछ ऐसी वीडियोस में बता रहा है जानकारी, कोई भी इतनी जो कि आपके लिए हेल्पफुल नहीं है, क्योंकि आपको जब तक पता ही नहीं होगा कि आपका जो YouTube चैनल का स्टोरी वाला ऑप्शन है वो कैसे इनेबल होगा और कब तक आपको मिलेगा, इसकी जानकारी आपको सही से नहीं पता है। मैंने बहुत सारी वीडियोस देखी है, तो अभी हम आपको पहले बताएंगे कि आपको क्या करना है जिससे कि आपका जो स्टोरी वाला ऑप्शन है वो इनेबल हो जाए। तो उसके लिए दोस्तों YouTube में कोई ना कोई एलिजिबल करने के लिए ऑप्शन कुछ ना कुछ सब्सक्राइबर पर बेस्ड ज़रूर होता है। तो यहाँ पर आपकी जो स्टोरी है वो कैसे मिलेगी उस पर हम आपको बताएंगे, फिर इनेबल कैसे करना है, स्टोरी ऐड कैसे करनी है, स्टोरी कहाँ दिखेगी, ये आपको वीडियो में सब कुछ जानकारी मिलेगी। इसलिए दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिए। तो सबसे पहले दोस्तों जब आप एक YouTube चैनल बनाते हैं तो आपको स्टोरी जो ऐड करने का ऑप्शन है वो कब मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पर दस हज़ार सब्सक्राइबर आप कंप्लीट करते हैं तब आपको स्टोरी वाला ऑप्शन मिलता है। अब दोस्तों बहुत सारे बंदों का क्या होता है कि दस हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाते हैं, उसके बाद वो पैनिक होते हैं कि उनको स्टोरी वाला ऑप्शन नहीं मिलता है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर उनको पूरी जानकारी नहीं है। क्योंकि दस हज़ार के साथ साथ दोस्तों आठ वीक को आपको टाइम लगता है। आठ वीक के अंदर अंदर आपको कभी भी स्टोरी वाला ऑप्शन आपके चैनल पर एलिजिबल हो जाता है। जैसे कि आपने यहाँ स्क्रीनशॉट में देखा है, आठ वीक लग सकते हैं आपके दस हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट होने में। आठ वीक्स मतलब आप एक वीक, चार वीक में एक मंथ होता है, तो दो मंथ के अंदर अंदर आपको स्टोरी वाला ऑप्शन मिल जाएगा। लेकिन अगर आपको दो वीक्स हो, आठ वीक्स हो जाते हैं, उसके बाद दोस्तों आपको स्टोरी वाला ऑप्शन नहीं मिलता है, तब जाकर आपको अपील करना पड़ेगा। लेकिन तब तक आपको नौबत नहीं आएगी, आठ वीक के अंदर आपको स्टोरी वाला ऑप्शन मिल जाएगा। दस, जब आपके दस हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाएंगे। तो आपको अब स्टोरी लगानी कैसे है, तो स्टोरी ऐड करना आपको नहीं पता है, ऑप्शन कहाँ मिलेगा उसकी पूरी जानकारी आपको हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसे देख लीजिए और आपको अपनी स्टोरी ऐड करने का ऑप्शन कहाँ मिलेगा, कैसे ऐड करना है, ये सारी जानकारी मिल जाएगी। उम्मीद है दोस्तों ये जानकारी आपको सही लगी होगी और इससे आपको कुछ हेल्प मिली होगी। अगर आपको हेल्प मिली है तो वीडियो को लाइक कर दे और शेयर कर दे और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको यूट्यूब से रिलेटेड जेन्युइन क्वालिटी की वीडियो यहाँ मिलती रहेगी।